नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ रिमिता। दोस्तों, अगर आपकी किसी नई जगह जॉब लग जाए तो वहाँ आप लोगों को किस तरह से जानने की कोशिश करेंगे? सबसे पहले आप उनका बिहेवियर ही सोचेंगे कि वो कैसे बोलते हैं, अच्छे हैं या रूडली हैं या काफ़ी मस्ती मजाक करते हैं। और गाइस, आज की हमारी मूवी आपका ये पर्सपेक्टिव भी चेंज कर देगी, जो कि है इंडोनेशियन हॉरर मूवी कुटुक, जिसका मतलब होता है श्राप या कर्स। इस मूवी की I M D B rating 6.7 है और 70% गूगल यूजर्स ने इसे पसंद भी किया है। So without wasting any time, let's get into the horror coaster ride of this movie. कहानी माया नाम की एक लड़की से शुरू होती है जो काफ़ी सीधी सादी और सिंपल थी और वो एक नई जगह पर जॉब के सिलसिले में आई थी, जो एक ओल्ड एज होम में नर्स की जॉब थी। वहाँ पहुँच के माया की मुलाकात वहाँ की एक नर्स Gendis से होती है, जो माया का एक छोटा सा इंटरव्यू लेती है, जिसमें हम साफ देख पाते हैं कि Gendis का बिहेवियर माया की तरफ काफ़ी रूड है और वो उसका इंटरव्यू भी अच्छे से नहीं लेती। पर तभी वहाँ ओल्ड एज होम की ओनर Elena आ जाती है, जो Gendis को वहाँ से भेजकर माया से बात करने लगती है और वो माया से काफ़ी अच्छे से बात करती है और उसकी क्वालिफिकेशन चेक करके उसे ये जॉब दे देती है। माया भी यहाँ नौकरी पाकर खुश थी। अब माया आज से ही वहाँ अपनी जॉब स्टार्ट करती है और Elena ने उसे रहने के लिए रूम नंबर फाइव दिया था। पर जब माया अपने रूम में जा रही होती है तो उसे रास्ते में एक नर्स दिखती है जिसका वो पीछा करती है, लेकिन एकदम से वो गायब हो जाती है। इसके बाद माया जब अपने रूम में जाती है तो वो अंदर से बंद था और वो खुल नहीं रहा था, जिसे माया काफी खोलने की कोशिश करती है लेकिन वो खुलता नहीं। और उसके अंदर देखने पर माया को उसके अंदर वही नर्स दिखती है जो अभी उसे बाहर घूमती हुई नजर आ रही थी। और अगले ही पल वो रूम खुल जाता है और उसके अंदर कोई भी नहीं था। इसके बाद हम Gendis को आता हुआ देखते हैं जो माया को उसके कपड़े देती है और थोड़ी देर बाद उससे पेशेंट्स के पास आने के लिए कहती है। और जब माया उससे उस दूसरी नर्स के बारे में पूछती है तो Gendis उसे कुछ नहीं कहती और चुपचाप वहां से चली जाती है। थोड़ी देर बाद माया अपने पहले पेशेंट को, जो कि एक ओल्ड लेडी थी, उसके पास आती है। वहाँ Gendis पहले से ही मौजूद थी। Gendis फिर से बहुत ही रूडली माया को काम समझाती है, पर माया चुपचाप सब कुछ सुन रही होती है। लेकिन तभी वहाँ उनके ओल्ड एज होम का एक डॉक्टर सियान वहाँ आ जाता है और वो भी माया से काफी अच्छे से बात करता है और उसके आते ही Gendis वहाँ से चली जाती है। फिर सियान माया को वहाँ के बाकी पेशेंट्स के बारे में बताता है। माया उसके अच्छे बिहेवियर से काफी खुश थी। अब हम यहाँ से रात का सीन देखते हैं जहाँ माया अपने रूम में सो रही होती है कि तभी उसे कुछ आवाज़ सुनाई देती है और जब वो उठकर देखती है तो उस रूम में कोई भी नहीं था और उसी वक्त उसे अपने रूम में लगे शीशे में वही नर्स दिखती है, हालांकि वो उस कमरे में थी ही नहीं। और अब ये माया को उसका वहम लगता है, इसीलिए वो बेड पर वापस सोने जाती है तो उसे उसके बेड पर वही नर्स पकड़ लेती है और माया डर के मारे उठ जाती है। जी हाँ गाइस, ये माया का एक डरावना सपना था, इसलिए माया जल्दी से रेडी होकर अपने जॉब पर जाती है यहाँ रास्ते में माया उसी ओल्ड लेडी को देखती है जिसका उसने कल इलाज किया था। हम देखते हैं कि वो कहीं चलकर जा रही होती है। फिर जब माया उसके रूम में पहुंचती है तो वो ये देखती है कि उस लेडी की मौत हो चुकी है और ये देखकर माया बिल्कुल शॉक थी। जिसके बाद Gendis माया को उस डेड बॉडी के लास्ट रिचुअल के लिए रेडी करने के लिए कहती है और उस टाइम भी माया काफी डरी हुई थी। वो समझ ही नहीं पा रही थी कि आखिर उसके साथ हो क्या रहा है। इसीलिए वो ये बात Elena से शेयर करती है और वो उसे बताती है कि उसे भी उन पैरानॉर्मल एक्टिविटीज का एहसास होता है, लेकिन माया उससे डरे नहीं क्योंकि इससे उसे कोई हार्म नहीं होगा और थोड़े समय बाद वो इसकी आदी हो जाएगी। बस ये कह के Elena उसे रेस्ट करने के लिए कहकर वहाँ से चली जाती है, लेकिन माया रेस्ट करने के लिए मना करती है और वो रेस्ट ना करके बाकी कामों में लग जाती है। उसी वक्त उसकी मुलाकात एक लड़के से होती है जिसका नाम Reno था। वो वहाँ पंप रिपेयर करने आया था और पंप रिपेयर करने के बाद वो उनसे कुछ पैसे भी नहीं लेता क्योंकि ये सब वो एज अ चैरिटी कर रहा था। उसका बिहेवियर माया को काफी पसंद आता है। फिर वो वहाँ एक पेशेंट के रूम में जाती है जहाँ हम उसी नर्स को उस रूम के बाहर घूमता हुआ देखते हैं। यहाँ हम देखते हैं कि वो पेशेंट भी उसे देख लेती है और माया को बताने की कोशिश करती है। फिर माया ये कहती है कि उसे वो स्पिरिट काफी हॉन्ट करती है, जिस वजह से वो Gendis से टकरा जाती है और Gendis उसे फिर से रूडली काम करने के लिए कहती है। और इस बार माया उसके रूड बिहेवियर की वजह पूछती है, जिसके आंसर में Gendis उसे कुछ नहीं बोलती और वहां से चली जाती है। पर माया भी इस पर ध्यान नहीं देती और अपना काम करने लगती है। वहीं अब माया भी बाकी के पेशेंट्स के साथ काफी अच्छा बिहेव कर रही थी और उसकी Elena से भी काफी अच्छी बन रही थी। इसी तरह Elena उसे अपने बारे में बताती है कि ये ओल्ड एज 1970 में उसके हस्बैंड ने चैरिटी के लिए बनवाया था और Elena उसकी दूसरी पत्नी है। वो वहाँ एक नर्स की जॉब किया करती थी और इस ओल्ड एज होम के ओनर का ख्याल भी Elena ही रखती थी, यानी कि उसके पति का। और उसकी पहली वाइफ उसके पास नहीं आ सकती थी और वहाँ के ओनर को Elena पसंद आने लगी और उन दोनों ने शादी कर ली, पर उसका हस्बैंड जल्दी ही मर गया। जिसके बाद उसकी पहली पत्नी ने Elena को उस प्रॉपर्टी में से बस यही ओल्ड एज होम दिया और ये उसके हस्बैंड की आखिरी इच्छा थी कि जब तक वहाँ पेशेंट हैं तब तक वो एक ओल्ड एज होम ही रहेगा। Elena भी खुशी खुशी अपने हस्बैंड की आखिरी इच्छा पूरी कर रही थी। ये बात माया को अच्छी लगती है। अब हम देखते हैं कि माया की नाइट शिफ्ट थी। वो वहाँ सारे पेशेंट को एक एक करके चेक कर रही थी। उसी समय उसे कुछ आवाज़ सुनाई देती है जो किचन से आ रही थी और जब माया वहाँ पहुँचती है तो उसे अंदर वही नर्स और वो ओल्ड लेडी मिलती है जिसकी सुबह मौत हो गई थी, जो उसे काफी हॉन्ट करते हैं। और तभी वहाँ की लाइट भी चली जाती है, लेकिन माया किसी तरह वहाँ से निकल कर बाहर भाग जाती है और किसी से टकरा जाती है जो खिड़की तोड़कर वहाँ से भाग जाता है। सुबह ये सब माया Elena और Gendis को बताती है, जिस पर Gendis स्पिरिट वाली बात पर विश्वास नहीं करती, जिसकी वजह से इनमें बहस हो जाती है। उतने में वहाँ Reno आता है जो एक पार्सल लेके आया था, साथ ही साथ वो लाइट ठीक करने भी आया था और माया भी वहाँ से चली जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि माया को वही नर्स जंगल की तरफ जाती हुई दिखती है इसीलिए माया उसका पीछा करती है, लेकिन जंगल में काफी आगे जाने के बाद माया गुम हो जाती है और वो एक कब्रिस्तान के पास पहुंच चुकी थी, जहां वो काफी डर जाती है, जिसके बाद वो वहां से भागने लगती है और उसे Reno मिलता है जो उसे संभालता है और ओल्ड एज होम में वापस लाता है। अंदर आने पर Reno माया की नाइट शिफ्ट में उसे कंपनी देने के लिए कहता है, जिस पर माया रेडी हो जाती है और फिर वो वहां से अपने बाकी के कामों के लिए चली जाती है। जिसके बाद उसे पता चलता है कि Gendis ने गलती से कोई दवाई ले ली है, जिस वजह से उसकी बॉडी हरकत नहीं कर रही है। तब एलिना और माया Gendis को उसके रूम में सुलाने ले जाते हैं। वहीं माया जब अपने कमरे में जाती है तो उसे फिर से वही नर्स हॉन्ट करती है, जिस वजह से माया काफी डर जाती है और उसे एलेना संभालती है और उसे सोने के लिए कहकर वहां से चली जाती है। वहां से एलेना सीधे Gendis के रूम में जाती है, जो अभी तक हिल नहीं पा रही थी। इधर माया अपने रूम में सो रही थी कि तभी फिर से उसे कुछ आवाज सुनाई देती है और जब वो ये चेक करने के लिए उठती है तो कोई अदृश्य शक्ति उसे बेड के नीचे खींच लेती है और वो खुद को पास्ट में पाती है, जहाँ कोई भी उसे देख और सुन नहीं सकता था। और यहाँ आता है एक ट्विस्ट, जब माया देखती है कि एलेना और सियान का अफेयर चल रहा था और वो उस बिल्डिंग को बेचना चाहते थे, पर जब तक उसमें पेशेंट थे वो उस बिल्डिंग को बेच नहीं सकते थे, इसीलिए वो वहाँ के पेशेंट्स को खराब और पुरानी दवाइयाँ देकर एक एक करके मारने का प्लान करते हैं। और उनकी यही बात एक नर्स आलिया ने सुन ली थी, जो पुलिस में कंप्लेन करने के लिए कहती है, पर एलेना और सियान उसे रोकते हैं और उसे जान से मारने के लिए सियान उसका चेहरा सल्फ्यूरिक एसिड में डुबा देता है, जिस वजह से आलिया की काफी दर्दनाक मौत हो जाती है। और ये सब माया देख रही थी, जो इस देखकर बिल्कुल हैरान थी। जिसके बाद एलिना और सियान आलिया की डेड बॉडी को रूम नंबर फाइव में ले जाते हैं और बेड के नीचे बनी एक छोटी सी जगह में उसकी लाश दफना देते हैं। और दोस्तों रूम नंबर पाँच वही कमरा था जिसमें माया रहती है। अब ये सच्चाई देखकर माया जल्दी से अपने बेड को हटाकर उस डेड बॉडी को चेक करती है, जो कि सच में वहीं दफन थी। और दोस्तों यही बात Gendis को भी पता चल गई थी जब उसने वो पार्सल खोला था, जिसके बाद ये बात उसने एलेना को बताई, लेकिन एलेना को वो बात पहले से ही पता थी। ये जानने के बाद Gendis उसकी कंप्लेन करना चाहती थी, जिस वजह से एलेना ने Gendis को इंजेक्शन लगा दिया था। पर माया अभी कुछ कर नहीं सकती थी, वो खुद को नॉर्मल रखने की कोशिश करती है और जब एलेना उसके सामने आती है तो वो काफी डर जाती है। अब एलेना Gendis को जान से मारने जाती है और Gendis को मारते समय माया एलेना को देख लेती है, जिस वजह से एलेना और सियान माया को बेहोश करके उसी रूम नंबर पाँच में ले जाते हैं। और जब माया को होश आता है तो वो चिल्लाने लगती है, जिसकी आवाज बाहर खड़ा Reno सुन लेता है और अंदर उसे बचाने आता है, पर सियान उसे भी पकड़कर अंदर ले आता है। और यहाँ असली ट्विस्ट खुलता है जब सबसे पहले एलेना ये बताती है कि एलेना ने वहाँ के ओनर यानी कि अपने पति की उसकी मौत से पहले उसकी काफी सेवा की, लेकिन उसके मरने के बाद उसे ये चैरिटेबल ओल्ड एज होम मिला। लेकिन एलेना को पैसे चाहिए थे और उसका और सियान का शुरुआत से ही इस हॉस्पिटल को हड़पने का प्लान था, जिसमें वो कामयाब भी हो रहे थे, लेकिन उनकी सच्चाई आलिया और Gendis को पता चल गई, जिस वजह से इन दोनों को Gendis और आलिया को मारना पड़ा और अब वो दोनों Reno और माया को भी जान से मारने वाले थे। और यहाँ एक और ट्विस्ट आता है जब हमें Reno की सच्चाई पता चलती है कि वो आलिया का ही बॉयफ्रेंड है और वो वहाँ इसीलिए आया है ताकि वो पता लगा सके कि आलिया गायब कहाँ हो गई। और अब उसके पास इन दोनों के खिलाफ इतने एविडेंस हैं कि वो उन्हें जेल भेज सकता है और इसीलिए वो वहाँ की चीज़ों को ठीक करने का बहाना लेकर आया करता था। आपको याद होगा कि माया एक आदमी से टकराई थी जो खिड़की को तोड़ के बाहर निकल गया था। वो Reno ही था जो वहाँ छानबीन करने आया था, लेकिन Elena इन दोनों को जान से मारने वाली थी। और हम देखते हैं कि उस समय माया पोजेस्ड होने लगती है और उसे आलिया की स्पिरिट पोजेस कर लेती है, जिसे देखकर Elena वहाँ से भाग जाती है। पर Reno सियान को रोक लेता है और उसे बेहोश करके Elena का पीछा करता है। वहीं माया बंधी हुई थी, इसी वजह से आलिया भी फ्री नहीं हो पा रही थी। इधर हम देखते हैं कि Elena के पास जब Reno आता है तो Elena उसे नाइफ से स्टैब कर देती है, पर Reno भी उसे स्टैब कर देता है। But Elena is more stronger than we thought. वो Reno को ओवर पावर करके वहां से भाग जाती है और ओल्ड एज होम के कैंपस में हर दरवाजे को चेक करती है ताकि उसे अंदर छुपने की जगह मिल सके। तभी वहां उसे एक बूढ़ा आदमी मिलता है जो उसे रोकता है, लेकिन Elena उसे जान से मार देती है। तभी Elena का पीछा करते हुए Reno वहां जाता है जो Elena को रोकता है, लेकिन Elena उसे नहीं संभलती और उसकी स्टैब की हुई जगह पे उसे दर्द देकर वहां से भाग जाती है। इधर सियान को होश आता है और तब तक माया यानी कि आलिया आज़ाद हो चुकी थी और वो सियान से बदला लेने के लिए उसे इधर उधर फेंकने लगती है और एंड में उसे जान से मार देती है। अब Elena को भी एक ओपन गेट मिलता है जिसके अंदर वो छुपने के लिए चली जाती है और बिना कुछ देखे वो गेट लॉक कर देती है। और दोस्तों Elena कैंपस का पूरा चक्कर लगाकर उसी रूम यानी रूम नंबर फाइव में आके छुप गई थी जहां आलिया पहले से ही मौजूद थी और वो Elena को जान से मार देती है। और एंड में वो माया की बॉडी छोड़कर अपनी डेड बॉडी के थ्रू Elena को अपने साथ उसी बंद जगह पर जिंदा ले जाती है जहां पे इन लोगों ने उसकी बॉडी दफनाई थी। और तब वहां Reno आता है और माया उसे संभालती है। कहानी यहाँ से थोड़े टाइम आगे जाती है जहां हम माया को देखते हैं और अब वो इस ओल्ड एज होम को संभालती है। तभी हम वहाँ एक नई नर्स को एज अ जॉब के लिए आता हुआ देखते हैं और माया उसे हेल्प के लिए बुलाती है, जिसका चेहरा हम देख नहीं पाते, बस हम उसका नाम देख पाते हैं जो था एलिसिया वारदोया। एंड सरप्राइजिंगली Elena का पूरा नाम Elena वारदोया ही था। और बस ये मूवी यही एंड हो जाती है। तो दोस्तों ये मूवी अच्छी है। Elena और सियान ने एक प्लान बनाकर उस ओल्ड एज होम को अपने नाम पर करवाया, लेकिन Elena के पति यानी ओल्ड एज ओनर की आखिरी इच्छा की वजह से वो इतनी आसानी से Elena के नाम नहीं हो पाया, जिस वजह से उसने वहां के पेशेंट्स को खराब दवाइयां देकर उन्हें जान से मारना शुरू कर दिया।
जिसमें उसका साथ सियान ने दिया। और अंत में ये बात माया को भी पता चल गई और माया के थ्रू आलिया ने अपना बदला ले लिया और Elena और सियान को जान से मार दिया। आलिया शायद शुरुआत से ही माया को सच बताना चाहती थी, ना कि उसे हॉन्ट करना, लेकिन माया उसकी बात समझ नहीं पाई, बल्कि उससे डरती रही। वहीं हम बात करें Reno की, तो ये उसका प्लान था कि वो वहाँ चीज़ें ठीक करने आएगा ताकि वो आलिया के बारे में पता लगा सके, और इसीलिए वो बार बार चीज़ें खराब करता था और फिर खुद ही उन्हें ठीक करने आता था। और इसी प्लान के चलते उसने काफ़ी एविडेंस इकट्ठा कर लिए थे, लेकिन एंड में उसे उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। अंत में जो नर्स हमें दिखाई गई वो ज़रूर Elena से कनेक्टेड है, या वो उसकी बहन हो सकती है या फिर उसकी कोई रिलेटिव जो उसकी मौत का बदला लेने वहाँ आई हो। तो शायद हो सकता है हमें इस मूवी का पार्ट टू भी मिले, लेकिन वो आएगा या नहीं हमें ये नहीं पता। तो दोस्तों आपको इस मूवी से क्या सीख मिली? यही कि आपके साथ अच्छा बिहेवियर रखने वाला इंसान हमेशा अच्छा नहीं होता, उनके कुछ डार्क सीक्रेट्स भी होते हैं जो आपको तोड़ सकते हैं। तो कोई बहुत अच्छा है ये मानने से पहले आप उसे अच्छी तरह जान लें। तो दोस्तों ये था मेरा movie explaination Indonesian horror movie KUTUK को लेकर। उम्मीद करती हूँ आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Stay safe, keep hunting, lots of love.